So hello welcome back friends in another helpful video. तो आज हमारे पास है नॉइज़ की V S one zero two true wireless earbuds, जिसमें मैं आपको बताऊंगी इसके सभी सॉल्यूशंस। अगर फ्रेंड्स आपको पेयरिंग में इशू आ रहा है, चार्जिंग में इशू आ रहा है, कनेक्टिंग में इशू आ रहा है, आपकी वन साइड वर्क नहीं कर रही है, तो इन सभी प्रॉब्लम्स को कैसे सॉल्व करना है मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगी। तो चलिए विदाउट वेस्टिंग टाइम वीडियो करते हैं तुरंत स्टार्ट। सो, इन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए हम करेंगे इनको फैक्ट्री रीसेट। रीसेट करने के लिए हमारी जो earbuds हैं वो चार्ज होनी चाहिए और आपको उनको पेयरिंग मोड में नहीं रखना है। अगर ये आपके स्मार्टफोन से पेयर्ड है तो इनको अनपेयर्ड कर लेना है। नेक्स्ट हमें earbuds को केस से रिमूव कर लेना है। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं दोनों earbuds हमारी काफ़ी अच्छे से वर्क कर रही है, दोनों में एलईडी लाइट ब्लिंक हो रही है। नेक्स्ट जहाँ पर आपको ये लोगो दिए गए हैं वहाँ पे हमारा टच सेंसर है, तो आपको अपनी थंब की हेल्प से यहाँ पर टच सेंसर पर फाइव सेकेंड्स के लिए टच करके रखना है। और आप देख सकते हैं दोनों earbuds में हमारी एलईडी लाइट ब्लिंक होगी। इसका मतलब ये फ्रेंड्स ये हमारे रीसेट मोड में चले गए हैं। नेक्स्ट आपको केस ओपन कर कर इनको प्लेस कर देना है और केस को कर देना है क्लोज। आपको थ्री टू फोर सेकेंड्स का वेट करना है और केस को ओपन कर लेना है। नेक्स्ट फ्रेंड जब आप earbuds को रिमूव करेंगे केस से तो आप देख सकते हैं हमारी earbuds रीसेट हो चुकी है। और जो भी आपको प्रॉब्लम्स आ रही हैं पेयरिंग में, कनेक्टिंग में, वन साइड नॉट वर्किंग, ये सभी आपकी सॉल्व हो जाएगी। अगर फ्रेंड्स आपकी प्रॉब्लम इस तरह से सॉल्व नहीं होती है तो आप नॉइज़ से कांटेक्ट करके वारंटी क्लेम कर सकते हैं, आपकी प्रॉब्लम डेफिनेटली सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं आपसे एक ऐसे ही अनदर हेल्पफुल वीडियो में। और अगर आपको कुछ और कमेंट्स और क्वायरीज हैं तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में राइट डाउन कर सकते हैं। I will definitely answer them.